हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है syed सौबान और आप देख रहे हैं JagranJosh.com। और आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि क्या कुछ सवाल बनाए जा सकते हैं आज के current affairs से, उसका सही जवाब क्या होगा और उससे रिलेटेड कुछ की फैक्ट्स के बारे में बात करेंगे। साथ ही साथ दोस्तों, इस वीडियो के एंड में आपको एक सवाल देंगे जिसका जवाब आपको हमें कमेंट बॉक्स में लिख कर देना है। तो चलिए शुरू करते हैं पहले सवाल के साथ।
निम्न में से किस राज्य में ऑनलाइन बैंक खाता खोलने के लिए बैंक ऑफ महाराष्ट्र ने प्रोजेक्ट बैंक सखी योजना को लॉन्च किया है? सही जवाब है ओडिशा। तो आपको बता दें कि बैंक ऑफ महाराष्ट्र ने ऑनलाइन बैंक खाता खोलने के लिए Mahagram Sunivesh India finance services private limited के सहयोग से ओडिशा में प्रोजेक्ट बैंक सखी शुरू करने की घोषणा करी है। यह बैंक खाते खोलने के लिए ओडिशा के लोगों को घर घर और परेशानी मुक्त पहुंच प्रदान करेगा। ओडिशा के लोग हमारी अभिनव ग्राहक अनुकूल वित्तीय सेवाओं का उपयोग कर रहे हैं और डिजिटल और भौतिक टच पॉइंट में सर्वश्रेष्ठ ग्राहक अनुभव का उपयोग कर रहे हैं, ऐसा बैंक ऑफ महाराष्ट्र की तरफ से कहा गया है। अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। विश्व बैंक ने अफगानिस्तान के लिए संयुक्त राष्ट्र की एजेंसियों और एनजीओ को निम्नलिखित में से कितने अरब डॉलर का फंड देने की घोषणा करी है? सही जवाब है 1 अरब डॉलर। तो आपको बता दें कि गंभीर आर्थिक संकट झेल रहे अफगानिस्तान के लिए विश्व बैंक ने 1 अरब डॉलर की मानवीय सहायता देने की घोषणा की है। इसका इस्तेमाल संयुक्त राष्ट्र की एजेंसियों और अंतर्राष्ट्रीय गैर सरकारी संगठनों यानी कि एनजीओ के माध्यम से किया जा सकेगा। इस फंड के खर्च का मुख्य उद्देश्य अफगानिस्तान में कमज़ोर लोगों की रक्षा करना, मानव पूंजी और प्रमुख आर्थिक और सामाजिक सेवाओं को संरक्षित करने में मदद करना है। बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। विश्व वन्यजीव दिवस वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ डे हर साल निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? तो इसका जो सही जवाब है वो है ऑप्शन डी 3 मार्च। तो आपको बता दें कि हर साल 3 मार्च को विश्व वन्यजीव और वनस्पतियों के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए और इसे मनाया जाता है। वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ डे ये कहा जाता है इसे अंग्रेजी में। और ये जो है वन्यजीव अपराध से लड़ने के लिए तत्काल कदम उठाने का आह्वान करता है, जिसका पर्यावरण, आर्थिक और सामाजिक प्रभाव व्यापक है। संयुक्त राष्ट्र महासभा UNGA ने 20 दिसंबर 2013 को अपने 68वें सत्र में 3 मार्च को विश्व वन्यजीव दिवस के रूप में नामित किया था। अगला सवाल ये है कि गूगल ने अपनी गूगल प्ले पास सर्विस किस देश में लॉन्च कर दी है? सही जवाब है ऑप्शन सी भारत। तो गूगल प्ले पास सर्विस भारत में लॉन्च कर दी गई है। 2 साल पहले गूगल प्ले पास को अमेरिका में लॉन्च किया गया था। गूगल प्ले पास की मदद से एंड्रॉयड यूज़र बिना विज्ञापन किसी ऐप को इस्तेमाल कर सकेंगे और बिना विज्ञापन वाले गेम खेल सकेंगे। गूगल प्ले पास का फ़ायदा फिलहाल 1000 ऐप्स के साथ मिलेगा।
अगले सवाल पर बढ़ते हैं। 31वें दक्षिण पूर्वी एशियाई खेलों की मेज़बानी निम्न में से किस देश को प्रदान की गई है? सही जवाब है वियतनाम। तो आपको बता दें कि 31वें दक्षिण पूर्व एशियाई खेल साउथ ईस्ट एशियन गेम्स 12 से 23 मई 2022 तक वियतनाम में आयोजित होंगे। ये दक्षिण पूर्व एशिया का सबसे बड़ा खेल आयोजन है और एक द्विवार्षिक आयोजन है। ये कार्यक्रम मूल रूप से नवंबर 2021 में होने वाला था, लेकिन इसे कोविड महामारी के कारण स्थगित कर दिया गया था। खेलों में 526 आयोजनों के साथ 40 खेल होंगे, जिसमें लगभग 10,000 प्रतिभागी शामिल होंगे। अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। अमेरिका, यूरोपीय संघ और ब्रिटेन ने किस देश पर और आर्थिक प्रतिबंध लगा दिए हैं? तो सही जवाब है रूस। तो आपको बता दें कि अमेरिका, यूरोपीय संघ और ब्रिटेन ने रूस पर आर्थिक प्रतिबंध लगा दिए हैं। रूस के कुछ बैंकों को स्विफ्ट सिस्टम से बाहर किया गया है। रूस के सेंट्रल बैंक को भी स्विफ्ट सिस्टम से बाहर किया गया है। उसकी 63,000 करोड़ डॉलर की संपत्तियों को फ्रीज किया गया है। ईयू आयोग की अध्यक्ष उर्सुला वॉन के अनुसार प्रतिबंधों में रूसी बैंक अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर लेन देन नहीं कर पाएंगे, जिससे उसके आयात निर्यात पर असर पड़ेगा। अब वो सवाल जिसका जवाब हमने आपसे पिछले वीडियो में पूछा था, वर्ल्ड सिविल डिफेंस डे किस दिन मनाते हैं? सही जवाब 1 मार्च। हर साल 1 मार्च को विश्व नागरिक सुरक्षा दिवस के रूप में इसको मनाया जाता है। इस खास दिन पर पूरे विश्व में नागरिक सुरक्षा दिवस मनाया जाता है। नागरिक सुरक्षा के महत्व और दुर्घटनाओं या फिर आपदाओं की स्थिति से रोकथाम हेतु जागरूकता बढ़ाने और उसे रोकथाम पर ध्यान आकर्षित करते हुए इस दिन को खास रूप से मनाया जाता है। आपको बता दें कि इस दिन को जो है 1990 में इंटरनेशनल सिविल डिफेंस ऑर्गेनाइजेशन द्वारा विश्व नागरिक सुरक्षा दिवस के रूप में शामिल किया गया था। अब एक सवाल आपके लिए, जिसका जवाब आप कमेंट बॉक्स में लिख के हमें बताइए। भारत और किस देश के बीच 25 फरवरी 2022 को राजनयिक संबंधों के 75 साल पूरे होने के उपलक्ष्य में एक विशेष लोगो का जो है अनावरण किया गया है? तो सही जवाब आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। ऑप्शंस हैं नेपाल, रूस या फिर जापान या फिर बेल्जियम। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें अपने दोस्तों के साथ भी, और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब करें और देखते रहें JagranJosh.com।